नमस्कार दोस्तों, मैं इंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी को चार जॉब अपॉर्चुनिटीज का अपडेट देने वाला हूं। तो दोस्तों मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों जितना हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंड, जूनियर, भाई बहनों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों जो आज की पहली जॉब अपॉर्चुनिटी है वो पोस्ट की गई है दोस्तों माई एनाटॉमी प्लेटफॉर्म पर। यहाँ दोस्तों डेटा पैटर्न्स कंपनी हायरिंग कर रही है। यहाँ दोस्तों दो प्रोफाइल के लिए हायरिंग होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको इसके बारे में हर एक चीज बताने वाला हूं। अब यार ये डेटा पैटर्न लिमिटेड कंपनी है क्या? Is a defence electronic company in design, development and manufacture of radar low frequency to high frequency. तो दोस्तों यहाँ मैं पहली बता देता हूँ, हायरिंग हो रही है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की। प्रोजेक्ट ग्रुप में जॉब लोकेशन है दोस्तों चेन्नई। वर्क मोड की बात करता हूं तो दोस्तों वर्क फ्रॉम ऑफिस है। एम्प्लॉयमेंट टाइप है दोस्तों परमानेंट। सर्विस बॉन्ड की बात करता हूं तो दोस्तों तीन साल का बॉन्ड रहने वाला है। बट दोस्तों पैकेज आपका दो साल में दोस्तों आपका सिक्स एल पी ए तक का पैकेज होने वाला है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो सीटीसी दोस्तों इन्होंने हर एक चीज मेंशन कर रखी है। बाकी दोस्तों एक साल बाद आपका पैकेज 4.8 एलपीए हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों सिक्स एलपीए होने वाला है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करता हूं तो दोस्तों BE, BE, ME, MTech eligible होने वाले हैं। यहाँ दोस्तों कंप्यूटर साइंस वाले एलिजिबल नहीं है, बट दोस्तों जो दूसरी प्रोफाइल है उसमें एलिजिबल होने वाले हो। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो 2021 एंड 2022 बैच एलिजिबल है। एग्रीगेट दोस्तों 60% above in 10th, 12th as well as graduation में होना चाहिए। कोई भी बैकलॉग दोस्तों आप लोगों की नहीं होनी चाहिए, no backlog as on date. Primary skill sets की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स की दोस्तों आपको basic knowledge that is micro processor, micro controller, ADCs, DACs, multiplexers, LIC, OPAMP, दोस्तों इन सभी की आपको नॉलेज होनी चाहिए। बाकी दोस्तों इन्होंने जॉब डिस्क्रिप्शन भी यहाँ मेंशन कर रखा है कि दोस्तों आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज में design, develop and test new hardware, support and support and enhance existing hardware, apply establish development process and assist in process improvement. अगर मैं दोस्तों यहाँ दूसरी प्रोफाइल की बात करता हूँ जो कि दोस्तों सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ग्रुप में होने वाली है, चेन्नई दोस्तों लोकेशन है, वर्क फ्रॉम ऑफिस है, परमानेंट है, पैकेज दोस्तों वही है, सर्विस बॉन्ड भी दोस्तों वही है, बट दोस्तों यहाँ कुछ क्राइटेरियाज अलग हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ BE, BTech, ME, MTech eligible होने वाला है, CSE, ECE, triple E सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 2022 बैच एलिजिबल है। एग्रीगेट दोस्तों 60% in 10th, 12th as well as graduation, no backlog as on date. दोस्तों आपकी प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग स्किल्स पर अच्छी खासी कमांड होनी चाहिए in C, data structures, OS concept that is also operating systems, micro processor, micro controller, तो दोस्तों आपको इन सभी की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ दोस्तों आपको front end as well as back end role पर भी काम करना पड़ सकता है। रिक्वायर्ड स्किल सेट्स की बात करता हूं तो दोस्तों आपको सी, सी प्लस प्लस में से कोई भी एक लैंग्वेज पर अच्छी खासी कमांड होनी चाहिए। Data structures, OS concepts, micro processors, यहाँ दोस्तों इन्होंने डीबगिंग टूल्स भी आपने यूज किए हो। Proficiency in Wind River, proficiency in Wind River Linux, Fedora, Red Hat build environment and Wind River Linux build environment in desirable. तो दोस्तों इंटरव्यू राउंड्स की बात करता हूं तो पहले दोस्तों आपका एक ऑनलाइन टेस्ट है, उसके बाद दोस्तों आपका टेक्निकल इंटरव्यू है और दोस्तों थर्ड आपका एचआर इंटरव्यू होने वाला है। तो दोस्तों if selected for employment you will be required to join us on 18 April 2022। दोस्तों काफी जल्दी ज्वाइनिंग हो जाएगी, तो मेक श्योर यार इसमें जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लीजिएगा। आपके पास टेस्ट लिंक आएगा, टेस्ट दीजिएगा, इंटरव्यू दीजिएगा और दोस्तों 18 अप्रैल से आपकी ज्वाइनिंग भी होने वाली है। We provide 3 to 4 month internship भी दोस्तों आपकी होगी, जहां भी दोस्तों, वहां भी दोस्तों आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है। बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है। सिंपली दोस्तों आपको अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है, उसके बाद दोस्तों ये आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, फिर दोस्तों सबमिट बटन पर क्लिक कर कर इसके लिए बड़ी आसानी से अप्लाई कर दीजिएगा। जो आज की दोस्तों जो सेकेंड जॉब अपॉर्चुनिटी है वो पोस्ट की गई है दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की तरफ से। माइक्रोसॉफ्ट एंगेज 2022 प्रोग्राम एक बार फिर से लॉन्च हो चुका है। Intern Engage is a program for engineering graduates for engineering students across India graduating in 2020 in 2024। तो दोस्तों 2024 में जो जो स्टूडेंट ग्रेजुएट होने वाला है उन सभी के लिए दोस्तों बहुत ही शानदार प्रोग्राम करवाता है Intern Engage. It is designed to provide a platform for engineering students to accelerate their growth and foster industry relevant skills through mentorship, coding challenges, workshop and networking opportunity. सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों अगर यहाँ आप अच्छे से परफॉर्म करते हो तो दोस्तों आपको फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में दोस्तों मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, student graduating in 2024 enrolled in a full time engineering program, bachelor, master, integrated dual degree. तो दोस्तों आप अगर कोई भी डिग्री के हो आप सभी एलिजिबल होने चाहिए। मिनिमम दोस्तों आपकी 6 CGPA होनी चाहिए 10th, 12th as well as graduation में। रजिस्टर दोस्तों कर लीजिएगा बड़ी आसान तरीके से। लास्ट के दोस्तों आज की जो थर्ड जॉब अपॉर्चुनिटी है वो पोस्ट की गई है दोस्तों हैकर अर्थ कंपनी की तरफ से। यहाँ दोस्तों आपको फ्रंट एंड इंटर्न का रोल मिलने वाला है। 2023 एंड 2022 बैच एलिजिबल होने वाला है। बैंगलुरु दोस्तों लोकेशन है, 6 मंथ का ड्यूरेशन है और दोस्तों अगर आप यहाँ Internship में अच्छे से परफॉर्म करते हो तो दोस्तों आपकी full time, full time employment भी मिल सकता है, that is full time job opportunity. 40,000 दोस्तों आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है हैकर अर्थ कंपनी में। मैं, मैं दोस्तों मजाक नहीं कर रहा, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्टाइपेंड है जो कि आपको एज एन इंटर्न मिल सकता है। तो मेक श्योर यार इसमें अप्लाई जरूर कीजिएगा। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करता हूँ, understand the product requirement from product owner and convert visual to interactive web interfaces, develop new user Develop new user facing features, write user write reusable code and build libraries for future use. तो दोस्तों ये आप सभी देख लीजिएगा। इसका यहाँ दोस्तों स्किल्स रिक्वायर्ड मेंशन है, अप्लाई बटन पर अप्लाई कर कर दोस्तों आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। मेक श्योर यार इसमें अप्लाई जरूर करिएगा क्योंकि काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी पोस्ट की गई है हैकर अर्थ कंपनी की तरफ से। आज की दोस्तों जो लास्ट जॉब अपॉर्चुनिटी है वो भी पोस्ट की गई है दोस्तों आपके माई एनाटॉमी प्लेटफॉर्म पर। First Meridian दोस्तों हायरिंग कर रहा है रिक्रूटर्स के लिए और सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों यहाँ बीई बीटेक एमबीए के स्टूडेंट्स एलिजिबल होने वाले हैं। 2020 एंड 2021 बैच एलिजिबल है। सैलरी की बात करता हूं तो दोस्तों 2.5 LPA plus 1 lakh incentive है। लोकेशन दोस्तों बैंगलोर है। वर्क मोड की बात करता हूं तो दोस्तों वर्क फ्रॉम ऑफिस रहने वाला है। यहाँ दोस्तों अगर मैं जॉब रिक्वायरमेंट्स आपका रोल्स बता देता हूं एक बार आप सभी को 65% मेक श्योर दोस्तों आपकी होनी चाहिए 10th 12th as well as graduation में। ऑल ब्रांचेस एलिजिबल एनी, तो दोस्तों अगर आप सिविल के हो, मैकेनिकल के हो, आप सभी एलिजिबल होने वाले हो। स्किल सेट में दोस्तों आपकी communication skills, negotiation skills, proactive in approach, attention to details अच्छी खासी होनी चाहिए। Manage different types of candidates at the same time, well well versed in recent technology, sourcing and screening of the candidates, well acquainted with candidates engagement from screening to onboarding. तो दोस्तों मेनली आपको एक कंपनी में एज अ रिक्रूटर क्या करना है, वहां दोस्तों आपको स्टूडेंट्स ऑनबोर्ड करने हैं, उनसे इंटरैक्ट करना है। तो दोस्तों इसके लिए आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छी होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए पहले आपको रजिस्टर करना है, फिर दोस्तों आपका एक ऑनलाइन असेसमेंट है, एचआर इंटरव्यू दोस्तों आपका होने वाला है, सिलेक्शन, फिर दोस्तों ऑनबोर्डिंग। तो दोस्तों मेक श्योर आप इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है, पहले दोस्तों आपको अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है, फिर दोस्तों आपको पूरा का पूरा फॉर्म भरकर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इसमें जल्दी से जल्दी अपने आप को रजिस्टर जरूर कर लीजिएगा क्योंकि काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी पोस्ट की गई है First Meridian business service private limited company की तरफ से। और दोस्तों साथ ही साथ माइक्रोसॉफ्ट जो हायरिंग कर रहा है 2024, 2024 ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को, जो कि दोस्तों आपको इंटर्न की पोजीशन मिलने वाली है। तो मेक श्योर यार आप इसमें भी जरूर अप्लाई करिएगा। कोई डाउट होता है तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।